खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकन दबाइए और हाँ, फर्स्ट इंडिया को सब्सक्राइब जरूर। नमस्कार, आप देख रहे हैं Big Fight Live और आपके साथ में विजेंद्र सोलंकी। देश में लॉकडाउन है और लगता है कि अपर सर्किट में कोरोना यानी कि कोरोना हर दिन तेजी से बढ़ रहा है। ऐसे में बार-बार कहा जा रहा है कि अगर आप घर पर हैं तो सुरक्षित हैं, लेकिन अब सवाल यह है कि क्या आपके दरवाजे पर कोरोना खुद चलकर आ रहा है और आपको जद में ले रहा है? जी हां, कुछ आंकड़े जो बताते हैं कि ये वायरस गली-गली घूम रहा है, अपने शिकार को ढूंढ रहा है और जो इसको लेकर आपके दरवाजे पर आ रहा है शायद उसको भी ये जानकारी नहीं कि वो जाते वक्त आपको कोरोना दे गया। हम बात कर रहे हैं फल और सब्जी ठेले वालों की, स्ट्रीट वेंडर्स की। जी हां, जो आंकड़ा सामने आया उसने हर किसी को परेशानी में डाल दिया है। अहमदाबाद में 21, पटना में 17, आगरा में 28, मेरठ में 24, लखनऊ में 5, जयपुर में 6 सब्जी वाले कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। सोचिए कितनों को इन्होंने सब्जी के साथ साथ कोरोना दे दिया होगा। ऐसे में सवाल यह है कि इन ठेलों पर तरकारी है या फिर महामारी है। जिस तरीके से सब्जी वालों में कोरोना की पुष्टि हो रही है और ये कोरोना कैरियर के तौर पर सामने आ रहे हैं, ऐसे में फर्स्ट इंडिया के सवाल है कि क्या घर घर पहुंच रहे फल सब्जी वालों पर किसी की नजर नहीं पड़ी? क्यों फल सब्जी वाले की कोरोना टेस्ट नहीं कराए गए? क्या सिस्टम के पास कोई ऐसी लिस्ट है जो बता सके कि किस इलाके में कितने फल सब्जी बेचने वाले हैं, उनका नाम क्या है? क्यों लॉकडाउन के साथ ही इलाकों के लिए सब्जी वालों को अधिकृत नहीं किया गया? अगर फल सब्जी वाले कोरोना कैरियर बन रहे हैं तो फिर इनको रोकने का प्लान आखिर क्या है? और इन सवालों का जवाब देने के लिए मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हमारे साथ मौजूद हैं चिकित्सा विभाग के संयुक्त निदेशक डॉक्टर युद्धवीर सिंह, हमारे साथ मौजूद हैं फल सब्जी के थोक विक्रेता मुकुल झाम, साथ में हमारे साथ मौजूद हैं अजमेर नगर निगम के पूर्व आयुक्त सुरेश गर्ग साहब। सुरेश गर्ग साहब, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगा सर, क्या वाकई में हर शहर के हर इलाके के अंदर कितने फल सब्जी वाले हैं, कितने ठेले वाले गली गली घूम रहे हैं? क्या कोई आंकड़ा हर निगम के पास है कि किस इलाके में कौन और उनका नाम क्या?
न तो नगर निगम न जिला प्रशासन इस बात का रिकॉर्ड रख रहा है कि कितने घूम रहे हैं। जो मैं देखता हूँ मंडी में भी भीड़ लग जाती है। इनके पास न तो सैनिटाइजेशन का साधन है और न ही ये इनकी स्क्रीनिंग हुई है, और ये रोग हमारे घरों तक पहुंचा रहे हैं। थोड़े से लोभ के लिए हर कोई आदमी ठेले वाला बन रहा है, फल वाला बन रहा है, सब्जी वाला बन रहा है और ये बहुत घातक है, उसके बारे में जानकारी नहीं है और इससे हमारे घरों में बीमारियां फैल सकती है।
जी।
इस, इसका इलाज करने के लिए प्रशासन,
तो सर इसमें ज़िम्मेदारी किसकी बनती है? कोई तो रोकेगा। आप एक जगह से दूसरी जगह जाना चाहते हैं तो आपको पास उपलब्ध कराया जाता है, बिना पास के आप जाते हैं तो पकड़ लिया जाता है। लेकिन घर घर ये लोग पहुँच रहे हैं, हर कोई तो नहीं होगा, लेकिन कम से कम एक ऐसा मैकेनिज्म तो हो कि ये पता हो कि किस इलाके में कौन है। और अगर वो वहाँ पर फल सब्जी बेच रहा है, सौ लोगों के कांटेक्ट में आ रहा है, तो कम से कम उसकी स्क्रीनिंग तो की जाए।
बिल्कुल सही बात है, मर्जी से आ रहे हैं लोग बाग और अनाप शनाप आ रहे हैं, इनके सब की स्क्रीनिंग हो और इनके पास सैनिटाइजेशन का सामान हो और जो एरिया का फिक्स कर दे हुए फला ठेले वाला ही आएगा, उसके नाम के अलावा दूसरा नहीं एंटर करेगा।
जी। जी।
और जैसे पुलिस लोगों को परेशान करती है या समझाती है लॉकडाउन में बाहर निकलने के लिए, उसी प्रकार ठेले वालों को रोके, उनका लाइसेंस वो देखे सर्टिफिकेट और उनको स्क्रीनिंग करे हुआ है कि नहीं है, उसके अलावा बिल्कुल अलाउ नहीं करना चाहिए, वरना इसके परिणाम और घातक हो जाएँगे।
डॉक्टर युद्धवीर सिंह जी, सर कितनी ही मेहनत हम अस्पताल में करते रहें, डॉक्टर्स 18-18 घंटे काम करते रहें, लेकिन अगर गली गली में इस तरीके से ठेले वाले घूमेंगे, कोरिया कोरोना कैरियर बनेंगे, तो फिर कोई फायदा नहीं सर। लॉकडाउन में घर रहिए, सुरक्षित रहिए, ये कहना भी बेईमानी सा लगता है।
बिल्कुल सही है, जितने भी ठेले वाले हैं इनकी रेगुलर स्क्रीनिंग होनी चाहिए।
जी।
मंडी में जहाँ से ये माल उठाते हैं या मंडी में भीड़ लगती है वहाँ भी सोशल डिस्टेंसिंग हो और रेगुलर कैंप लग के, हालांकि हमने एक दो कैंप मंडी में किए हैं और उनकी स्क्रीनिंग की है और उनके बाद में सैंपल भी उठाए हैं, लेकिन जहाँ तक बात है तो हर एक की स्क्रीनिंग अभी नहीं हो पाई है। तो इनका एक सिस्टम ज़रूर फिक्स होना चाहिए कि मोहल्ले वाइज या वार्ड वाइज कुछ फिक्स हो जाए कि वो लोग सब्जी वाले जाएंगे और उनको मास्क दिया जावे, उनको हैंड ग्लोव्स हो और उनको सैनिटाइज़र हो और सब्जी गली में जावे तो इस कम से कम इनके बिना तो कत्ते ही नहीं जावे।
जी। लेकिन सर क्या आपको लगता है क्योंकि ये तीसरा लॉकडाउन चल रहा है और अब आकर हम ये बात कर रहे हैं कि इनकी लिस्टिंग होनी चाहिए, हर सप्ताह स्क्रीनिंग होनी चाहिए, ये काम पहले क्यों नहीं किया गया? ये इतनी बड़ी लापरवाही कैसे रह गई?
नहीं, हमें जब भी कहा गया मंडी सेक्रेटरी से, हमने वहाँ कैंप लगाए हैं, हमने स्क्रीनिंग की है, हमने सैंपल लिए हैं।
जी।
अब बाकी तो प्रशासन के द्वारा जो भी आदेश मिलता है हम उसकी पालना करते हैं।
जी, तो सर आपको लगता नहीं कि हर एक मोहल्ले के लिए ये निर्धारित होना चाहिए था लॉकडाउन में कि एक निर्धारित व्यक्ति या चंद निर्धारित व्यक्ति फल और सब्जी बेचेंगे, जिनका नाम होगा सिस्टम के पास, उनकी स्क्रीनिंग होगी और वीकली रिपोर्ट होगी?
और आगे भी स्क्रीनिंग,
ये नहीं होना चाहिए था?
नहीं होना चाहिए, ऐसा होने से, ऐसा होना चाहिए था। ऐसा होने से बहुत बड़ा जो संक्रमण फैलने का खतरा है वो काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है।
जी ठीक है। मुकुल झाम जी, जी
अभी भी, अभी भी अगर हम इसको लाइन लिस्ट हो जाए, हालांकि हमारे जिला प्रशासन ने
ठीक है सर, बात पूरी कीजिए आप अपनी।
जिला प्रशासन ने पहले भी जब फर्स्ट लॉकडाउन में, जब फर्स्ट राउंड जब चल रहा था लॉकडाउन का, तो हमारे यहाँ जिला प्रशासन द्वारा कुछ चिन्हित पचास साठ गाड़ी को लाइसेंस दिए गए थे, उनकी स्क्रीनिंग भी करवाई थी और वही गाड़ी सब्जियाँ लेके फल लेके मोहल्ले मोहल्ले में जा रही थी।
जी।
उसके बाद में कुछ संख्या ठेले वालों की बढ़ गई और अब काफ़ी संख्या ठेले वाले काफ़ी आ रहे हैं हर जगह पे।
ठीक है। मुकुल झाम जी सर, कोई जिम्मेदारी तो कोई जिम्मेदारी तो फल सब्जी मंडी के जो अध्यक्ष हैं, जो मंडल हैं, उनकी बनती होगी कि कम से कम वो फल सब्जी उन्हीं ठेले वालों को दे जिनकी स्क्रीनिंग हो चुकी हो या फिर जिनका कोरोना नेगेटिव आ चुका हो।
हाँ जी बिल्कुल।
आपने ये मांग क्यों नहीं की सरकार से?
इसमें देखो, ये तो बात सही है कि कोरोना किसी को भी पूछ के नहीं आएगा कि भाई मैं कहाँ किसको अटैक, किस कोई भी इन्फेक्टेड होता है तो वो पूछ के इन्फेक्टेड नहीं होगा।
जी।
और बीकानेर में भी काफ़ी पासेस बनाए गए हैं। बीकानेर में जो सब्जी मंडी है उसमें पास वालों को ही एंट्री दी जा रही है। काफ़ी टाइम हो गया, एक महीने से लगभग पासेस के थ्रू ही एंट्री दी जा रही है जो सब्जी वाले हैं। हाँ, स्क्रीनिंग उनका रिकॉर्ड अभी शायद रख रखा जा रहा है या नहीं रखा जा रहा है, वो प्रशासन को ही पता होगा।
जी। अच्छा मुकुल झाम जी जरा बताइए, पास बनाने के दौरान क्या पास बनाने के दौरान क्या कोरोना टेस्ट किया जा रहा है
और सेफ्टी सही सबको रखनी ज़रूरी है।
या ऐसे ही पास दिया जा रहा है?
नहीं, कोरोना जांच तो नहीं करी गई है।
तो सर उस पास का क्या मतलब?
पासेस तो पहले ही दे दिए गए, एक महीने से पासेस दे दिए गए हैं, तो वही पासेस के थ्रू एंट्री।
सर कोरोना ये थोड़ी ना करेगा कि इनके पास इनके पास पास है इसलिए मैं इनके पास नहीं जाऊंगा, ऐसे थोड़ी ना कोरोना करेगा।
वो तो स्क्रीनिंग के लिए तो प्रशासन से हम निवेदन करेंगे कि आ, हाँ जी, हाँ बिल्कुल, कोरोना तो पूछ के नहीं आएगा किसी से भी कि भाई मैं आऊँ या नहीं आऊँ, ऐसा तो नहीं होगा कि पूछ के आए। तो सेफ्टी प्रिकॉशंस तो सबको रखने पड़ेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग भी मेंटेन करेंगे तो ही हम बच सकते हैं, क्योंकि ये ऐसी महामारी है जो बहुत ही तेज़ी से फैल रही है।
जी
तो सारे व्यापारी वर्ग, ग्राहक और सबको ही ध्यान रखना पड़ेगा, तभी हम इससे जंग जीत सकते हैं।
सर, मैं ये कह रहा हूं कि ये जिम्मेदारी अभी तक किसी ने क्यों नहीं उठाई कि हम उन्हीं ठेले वालों को, उन्हीं सब्जी विक्रेताओं को सब्जी और फल देंगे जिनकी स्क्रीनिंग की गई होगी। सिस्टम पर यह दबाव क्यों नहीं बनाया गया कि हमारी जान भी खतरे में है, हमारे पास जो सब्जी लेने आ रहा है उसकी स्क्रीनिंग कीजिए, उसका कोरोना टेस्ट कीजिए, क्योंकि वो यहां से सब्जी और फल लेकर सैकड़ों लोगों के बीच में जा रहा है।
बिल्कुल सही बात है आपकी। इसके लिए भी हम बात करेंगे प्रशासन से। हालांकि सैनिटाइजेशन की व्यवस्था करी गई है, अभी तक स्क्रीनिंग की नहीं हुई है।
जी।
स्क्रीनिंग के लिए कल हम प्रशासन से बात कर लेंगे और जो भी हमारी तरफ से जितना ज़्यादा प्रिकॉशंस होगा, क्योंकि खतरा तो हम सबको भी है, ग्राहक को भी है, क्योंकि अलग शहरों से, अलग राज्यों से, सारी जगह से ही गाड़ियाँ आती है और किसी का कोई पता तो है नहीं कि भी कौन संक्रमित है या नहीं है, तो उसकी व्यवस्थाएं तो हम सबको मिलके ही करनी पड़ेगी।
जी। जी। ठीक है जी।
हम सिर्फ प्रशासन को भी दोष नहीं दे सकते कि प्रशासन ने ये नहीं किया, हमें खुद को सबको ही जागरूक होना पड़ेगा कि भाई अगर अपन सारे ही व्यवस्था बनाएंगे तभी हम जंग जीत सकते हैं इस कोरोना से।
जी ठीक है।
जब तक प्रॉपर वैक्सीनेशन नहीं आता, जब तक हमारे को सबको सेफ्टी
डॉक्टर युद्धवीर सिंह जी, डॉक्टर युद्धवीर सिंह जी, सर मैं ये मामला इसलिए उठा रहा हूं क्योंकि जरा सोचिए उस परिवार के बारे में जो 45 दिन से घर में कैद है।
जी जी जी
वो ये सोच रहा है कि सरकार चिल्ला चिल्ला कर कह रही है कि घर में अगर आप हैं तो सुरक्षित हैं।
जी।
वो सप्ताह में एक बार बाहर निकला सब्जी लेने घर के बाहर और उसी में संक्रमित हो गया। ये इतनी बड़ी लापरवाही तो सर बहुत भारी पड़ जाएगी।
जी नहीं, हम तो स्क्रीनिंग करने के लिए भी तैयार है, हम सैंपल लेने के तैयार है और मंडी में हमें हम सेक्रेटरी साहब से बात भी होती है, जो भी सिम्टोमेटिक थोड़ा बहुत भी किसी को हो तो उसका तुरंत सैंपल करवाएं, हमें सूचित कराएं।
जी।
हमारी टीमें बिल्कुल तैयार है। जोधपुर में हमारी दस टीमें रेगुलर सैंपल ले रही है रोज़, और जो सिम्टम नहीं है तो उनकी रेगुलर स्क्रीनिंग की कोई ऐसी हमें चार्ट दे दें कि भाई हमारे यहाँ मंडी में इतने से इतने बजे तक हम बिल्कुल तैयार है, हम सबकी स्क्रीनिंग करने के लिए तैयार है।
जी। जी सर, सरकार ने बड़ा अच्छा फैसला किया था कि रैपिड टेस्ट किए जाएंगे, अभी भी रैंडमली टेस्ट किए जा रहे हैं, लेकिन मैं इस सवाल को इसलिए कर रहा हूं कि एक आदमी अगर घर पर है, कोरोना पॉजिटिव है, तो वो ज्यादा को संक्रमित नहीं करेगा, लेकिन अगर एक ठेले वाला कोरोना संक्रमित है तो वो उसी मोहल्ले में कम से कम सौ लोगों को संक्रमित कर सकता है।
और घर में जो सब्जी अगर बिल्कुल
मैं कम से कम आंकड़ा बता रहा हूं सर, अगर वो संक्रमित है। इसलिए मैं बार बार कह रहा हूं कि एक लिस्टिंग क्यों नहीं की जा रही।
जी जी।
जिस तरीके से हम इलाकों को जोन में बांट रहे हैं, उन जोन के अंदर वेंडर्स को भी बांट दिया जाए, उन वेंडर्स के अंदर इन ठेले वालों को भी बांट दिया जाए और सबकी लिस्टिंग करके उनको एक बार टेस्ट कर लिया जाए। कम से कम यह पता तो हो कि अगर एक कोरोना पॉजिटिव आया तो वो किस इलाके में सब्जी बेचने गया, कितने घरों को उसने संक्रमित किया होगा। आसानी होगी सर।
नहीं, वेंडरों द्वारा बुला के हमारे कैंप करवाए गए हैं जोधपुर में, और बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं, अगर हमें बराबर सूचित कर दिया जाए, वेंडर हमें बुलाए तो हम टीम ले जाके हम एक एक ही हम स्क्रीन करने के लिए और उनका टेस्ट करने के लिए हम तैयार हैं।
जी।
हमारे पास में पूरी संसाधन है, हमारे पास वीटीएम है, हमारे पास सैंपल लेने के लिए पूरी टीम है, तो हम बिल्कुल तैयार हैं और होना भी चाहिए।
जी।
ज़्यादा नहीं तो सप्ताह में एक बार जिस वेंडर के सामने जितने 25-30 आदमी हैं, जितने भी हैं, वो उनको एक जगह इकट्ठा करें और हमें सूचित करें, हम सबकी सैंपलिंग और जो भी सैंपल के लायक होगा उसकी सैंपल ले लेंगे और बाकी की स्क्रीनिंग कर देंगे।
ठीक बात है जी, ठीक है। सुरेश गर्ग जी, सर क्योंकि आप नगर निगम के पूर्व आयुक्त रह चुके हैं, हर एक निगम के पास यह आंकड़ा तो होता है कि कितने ठेले वाले या फिर कितने वेंडर उसके उस इलाके में हैं जिनको उन्हें अधिकृत किया गया है, लेकिन मेरा सवाल अनधिकृत के लिए क्योंकि उनकी तादाद बहुत ज्यादा है। सर विडंबना तो यहां हो जाती है कि जो अधिकृत हैं अभी तक मुझे नहीं लगता कि उनकी भी सैंपलिंग और टेस्ट किए गए होंगे, अनधिकृत की तो मैं बात ही नहीं कर रहा।
अधिकृत जितने भी हैं उनकी स्क्रीनिंग नहीं हुई है, उनके पास में कोई भी कोरोना बचाव के लिए सैनिटाइजेशन नहीं है, उनके पास ग्लोव्स नहीं है और वो सैनिटाइज कर बिना करे ही पैसे ले लेते हैं और बिना करे ही दे देते हैं।
जी। जी।
दूसरी बात यह है साहब कि अभी ये तो हमने ठेले वालों की बात करी है, अनधिकृत सब्जी वाले बैठे हैं और वो उनसे जाके ले लेते हैं, उन पे प्रशासन को इशारा और आज से ही करना चाहिए। मंडी में कोई एंटर करता है तो वो स्क्रीनिंग करावा होना चाहिए और ठेला जो चला रहा है वो करना चाहिए, अन्यथा प्रशासन अपने जिम्मेवारी ले ले भीलवाड़ा की भांति और वो बांटे तो इन ठेले वालों की जान को भी बचत हो जाएगी और व्यवस्था भी सुचारू हो जाएगी।
जी।
और साहब ये तो तुरंत करना चाहिए, इस मामले में सोचने की क्या जरूरत है।
सर आप बताइए ना कि अगर इतना वक्त निकल गया तो क्या वाकई में एक भी अधिकारी किसी भी संभाग के अंदर ऐसा नहीं बैठा जिसकी इस पर नजर गई हो?
प्रशासन को कोई हर बात कहने की जरूरत थोड़ी पड़ती है इस मामले में। मेरा निवेदन आपके चैनल के
एक भी नहीं बैठा सर।
नहीं सर, सर मैं बिल्कुल स्पष्ट कहूंगा कि जो प्रशासनिक अधिकारी है वो अपने चैम्बरों में बैठे हैं, पब्लिक में नहीं जाते हैं, वहीं से सारे ऑर्डर करते हैं।
जी।
साहब उनको प्रैक्टिकली घूमना चाहिए। अजमेर के एसपी के अलावा मैंने तो किसी को घूमते हुए देखा नहीं है। मेरा एक निवेदन ये है कि सारे प्रशासनिक अधिकारी अपनी जिम्मेवारी लेवें, जोन वाइज जाएं और उनकी ड्यूटी रहे कि भाई देखें वहाँ की व्यवस्थाएं।
जी।
पुलिस वालों के ऊपर छोड़ रखा है और पुलिस वाले अपने हिसाब से काम करते हैं। और ये इस मामले में पुलिस वालों के पास कोई वो नहीं है अधिकार कि वो सैनिटाइज हैक नहीं है, वो स्क्रीन हैक नहीं है, और ये स्क्रीन करे बिना एक को भी अलाउ नहीं किया जाए और ये आदेश तुरंत लागू होने चाहिए। बाल्टी लेके जाए आदमी, उसमें सब्जी ले लेवे और सैनिटाइज का उसके पास में साधन देवे, ग्लोव्स पहन के सब्जी देवे, तो तो कोई दिक्कत
मुकुल झाम जी, मुकुल झाम जी, सर पूरी व्यवस्थाएं हम लोगों ने कर ली, लॉकडाउन कर दिया, घरों में कैद कर दिया, बस को रोक दिया, रेल को रोक दिया, हवाई जहाज को रोक दिया, और जहां से सबसे ज्यादा फैलने की आशंका थी उनको खुला छोड़ दिया गया।
बिल्कुल आपका कहना बिल्कुल सही है कि यहाँ पर सब्जी मंडी एक ऐसी जगह है जो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव है। वहाँ से बहुत, अगर वहाँ पर कोरोना फैलेगा तो वहाँ से बहुत ही ज़्यादा लोगों को संक्रमित हो सकते हैं। वहाँ से जो भी लोग आते हैं, हज़ारों की तादाद में आगे लोग मिलते हैं।
जी।
एक जना, जैसे कि आपने बताया था कि एक जना सौ जनों से आगे मिलता है, अगर वही डाटा लें तो उस अकॉर्डिंग भी बहुत ज़्यादा संक्रमित हो सकते हैं लोग। तो इसलिए प्रिकॉशंस तो जितने ज़्यादा लेंगे उतना ही अच्छा होगा, सबके लिए ही फ़ायदेमंद है। और जैसा कि आपने बताया स्क्रीनिंग का, तो प्रशासन से बात करी जाएगी कि स्क्रीनिंग हो और जो रिटेलर्स है उनकी भी एक लिस्ट बने और उनको भी पाबंद किया जाए कि आप सिर्फ इस एरिया में बेचेंगे और जिस एरिया में आप जा रहे हैं आप वहाँ की पहले आप सूचना देके जाएंगे।
जी। जी, लेकिन सर सवाल तो फल सब्जी एसोसिएशन पर भी खड़े होते हैं, मंडी एसोसिएशन पर भी खड़े हो रहे हैं, वो कहां थे अभी तक? बिल्कुल एहसास नहीं हुआ उन लोगों को।
व्यवस्थाएं बनाई जा रही है। बीकानेर में भी जैसे है कि पासेस का, सोशल डिस्टेंसिंग का सख्ती करी जा रही है और वहाँ के यहाँ के जो प्रशासनिक अधिकारी है, यहाँ मंडी में भी इंचार्ज जिनको आईएएस अधिकारी है जिनको चार्ज दिया गया है, वो रोज़ संभाल वहाँ आते हैं और ख़ुद भी राउंड लेके सोशल डिस्टेंसिंग का और सारी चीज़ों का ध्यान रख रहे हैं।
जी। जी।
बीकानेर में सैनिटाइजेशन की व्यवस्था भी की गई है, गेट के एंट्रेंस पे ही हाथ धुलाए जाते हैं और सैनिटाइजेशन किया जाता है। और जो आपने ये बताया स्क्रीनिंग का, इसके बारे में हम प्रशासन से बात करेंगे।
मुकुल जी, मेरा एजेंडा तो ये है कि मैं ये जानना चाह रहा हूं कि टेस्ट क्यों नहीं किए गए। जिस आदमी को कोरोना पॉजिटिव है, जिस ठेले वाले को कोरोना पॉजिटिव हो गया, अब उसके आप सैनिटाइज करते रहिए, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते रहिए, कुछ भी करते रहिए सर, वो उसको फैलाएगा। उसको आप पास भी मत दीजिए बेशक, वो तब भी फैलाएगा। सवाल यह है कि स्क्रीनिंग के साथ उनकी टेस्टिंग क्यों नहीं कराई जा रही, यह मांग क्यों नहीं उठाई गई अभी तक?
बिल्कुल हम उसके लिए कल ही बिल्कुल ये आपकी बात तो बिल्कुल सही है, स्क्रीनिंग के लिए और इसके लिए हम कल बात करते हैं प्रशासन से।
जी ठीक है। युद्धवीर सिंह जी सर, क्योंकि लास्ट में आप लोगों को ही स्क्रीनिंग भी करनी है और रिपोर्ट भी तैयार करनी है, आप इस मामले की गंभीरता को बेहतर तरीके से समझ भी रहे हैं सर, इसलिए मैं आपसे सवाल कर रहा हूं कि क्यों ना एक प्रस्ताव दिया जाए सरकार को कि आप जिस तरीके से जोन बांट रहे हैं, जोन के अंदर पुलिसिंग सिस्टम लागू किया गया है, जिस तरीके से वहां जिम्मेदारियां दी गई, कुछ इसी तरीके से एक मैकेनिज्म तैयार किया जाए अगले एक या दो दिन के अंदर कि किस इलाके के अंदर कौन सा फल सब्जी विक्रेता पहुंचेगा, कौन सा ठेले वाला पहुंचेगा और उसकी वीकली कोरोना जांच की जाए। सर, आपको लगता नहीं अगर ऐसा हो गया तो काफी हद तक कंट्रोल करने में कामयाबी होगी, कम से कम एक कैरियर को पूरे तरीके से खत्म कर दिया जाएगा?
बिल्कुल बिल्कुल, ये न केवल ठेले वालों को बल्कि मंडी के अंदर जहाँ से ये थोक और होलसेल और गाड़ियाँ ट्रकें आती है, सब्जी आती है, वहाँ से लेके और जो ठेले वाला घर तक आता है, इन सब की स्क्रीनिंग हो, इन सब की थोड़ा बहुत सिम्टम मिले तो उनका टेस्ट हो, ये अति आवश्यक है। और इसके लिए हम कल से ही प्रयास करेंगे, हम कलेक्टर साहब से मिलके इसके ऊपर कोई ठोस प्लानिंग बना के और हर सप्ताह भर के अंदर एक भी ऐसा बाकी नहीं रहे, ऐसा हम प्रयास करेंगे।
और सर नैतिक ज़िम्मेदारी किसकी बनती है अगर ये इसको एक लापरवाही मान लिया जाए, मान क्या लिया जाए ये लापरवाही है, तो इसके लिए नैतिक ज़िम्मेदारी किसकी है सर? ये बड़ा लूज पॉइंट कहां छूट गया, किससे छूट गया?
नहीं, सबकी नहीं, छूटा तो नहीं है, जो संसाधन हमारे पास उपलब्ध थे, हमने मंडी में गए, हमने वहाँ सैंपलिंग कराई है, कृषि मंडी में भी करवाई है और जहाँ जहाँ हमें कहा गया हमने सब जगह करवाई है।
जी सर, मैं आपकी आपकी सर मैं आपको ब्लेम ही नहीं कर रहा हूं, मैं आपको ब्लेम ही नहीं कर रहा, इवन मैं आपको अप्रिशिएट कर रहा हूं कि जिस तरीके से आप लोग काम करें, I appreciate you.
अब आपने इसके बहुत ज्वल जी जी जी
मेरा यह है कि जो नगर निगम पास तैयार करती है, जो ये अथॉरिटी देती है कि ठीक है आप नगर निगम के अंडर ठेला लगा सकते हैं, क्या उसकी जिम्मेदारी नहीं बनती थी कि वो इन सबके कोरोना टेस्ट कराए, क्योंकि ये ज्यादा से ज्यादा इलाके में घूम रहे हैं, कहीं कि पूरे शहर को ही अपनी जद में लेके बैठे हैं?
नहीं होना चाहिए, ये सबकी लिस्टिंग भी होनी चाहिए और उसके बाद में उनकी टेस्टिंग और उनकी स्क्रीनिंग होनी चाहिए, अति आवश्यक है।
जी ठीक है। सुरेश गर्ग जी, सर ये बताइए कि जब एक ठेले वाले को, एक रेहड़ी वाले को, एक वेंडर को जब निगम की तरफ से लाइसेंस दिया जाता है तो कुछ जिम्मेदारी ली जाती है, सिर्फ पैसे ही लिए जाते हैं?
अभी तक तो सिस्टम यही है साहब कि सिर्फ पैसे लिए जाते हैं, उनको कोई जिम्मेदारी नहीं दी जाती है। लेकिन अब ये महामारी आ गई है तो प्रशासन की, चाहे नगर निगम हो चाहे जिला प्रशासन हो, जिम्मेवारी बनती है कि बिना सैनिटाइज के, बिना स्क्रीनिंग के किसी को भी ठेला या रेडी या ट्रक या पिकअप कोई भी अलाउ नहीं करे और उनके पास सारे साधन होना अत्यावश्यक है,
जी। जी। जी।
वरना इसके परिणाम बहुत घातक होंगे साहब। आज तो हम बड़ा इजीली ले लेते हैं कि चार दिन से सब्जी नहीं मिली है, लेकिन ये हमारे को छोड़ के जाएगा उसका पता भी नहीं लगेगा।
जी सर, सब्जी तरकारी के साथ महामारी दे जाएगा और दे के जा रहा है,
तो इनको सबको सैनिटाइज करना, स्क्रीनिंग करने, करने के बिना तो इनको अलाउ ही नहीं करे ठेले को या किसी को भी रेडी को।
तरकारी के साथ साथ महामारी दे के जा रहा है सर।
सर सर
जयपुर में ही पांच ऐसे आ चुके हैं, आप ना जाने कितने संपर्क में आए होंगे। आज भी मुहाना मंडी के अंदर एक पपीता कारोबारी कोरोना पॉजिटिव मिला है।
महामारी देके जा रहा है जी, बिल्कुल सर।
जी मुकुल झाम जी, जी ठीक है, मुकुल झाम जी फाइनल कमेंट मैं आपसे चाह रहा हूं, कोई तो एक ऐसी एसोसिएशन होगी जो पूरे Rajasthan को कंट्रोल करती होगी, क्यों ये मांग उस एसोसिएशन से तत्काल ना कराई जाए कि मंडी चाहे कहीं पर हो, प्रदेश के किसी हिस्से में, उसमें जितने भी ठेले वाले आएंगे, जितने भी विक्रेता होंगे, जितने भी वहां पर अन्य लोग होंगे, सबकी लिस्टिंग की जाए, नाम रखा जाए, मोबाइल नंबर रखा जाए और सबके टेस्ट कराए जाएं।
अगर अजमेर में ढूंढेंगे ना साहब तो बहुत मिल जाएंगे, Rajasthan में ढूंढेंगे तो बहुत मिल जाएंगे।
क्या ये मांग भी नाजायज?
नहीं, आपका कहना बिल्कुल सही है कि इस, इसकी जो लिस्टिंग भी होनी चाहिए प्रॉपर। बीकानेर में जैसे यहाँ पर तो लिस्टिंग भी करी है, जिनके पासेस जारी हुए हैं उनके कॉन्टैक्ट नंबर, एड्रेसेस सारे लिखे हुए हैं, तो स्क्रीनिंग कर, कराना आसान होगा उनका कि तो स्क्रीनिंग इजीली हो सकती है। और आगे भी सारी मंडियाँ जो है वहाँ के सेक्रेटरी साहब जो भी है वो ये पूरी लिस्टिंग कराई जा सकती है। इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत वाला काम नहीं है, क्योंकि एंट्री जब होएगी उसी इंसान की होएगी जिसके पास पास है, और अगर वो पास की जो डिटेल्स है वो सारी सरकार के पास है, जिनको भी पासेस जारी गए करे गए हैं तो उनकी अपन स्क्रीनिंग कराई जा सकती है इजीली, जिससे कि पूरा ध्यान रह सके कि कहाँ।
जी ठीक, कम से कम उनका तो, उनकी तो स्क्रीनिंग होनी ही चाहिए जिनको पास जारी कर दिए गए हैं, जिनको लाइसेंस दिए गए हैं। शुक्रिया मुकुल जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। युद्धवीर जी आपका भी शुक्रिया और सुरेश गर्ग जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया चर्चा में शामिल होने के लिए। मकसद सिर्फ इतना था कि आपके घर के दरवाजे पर जो तरकारी लेकर आ रहा है वो महामारी देकर ना जाए, इसके लिए कोई एक मैकेनिज्म बनना चाहिए, लिस्टिंग होनी चाहिए, ये तय होना चाहिए कि किस इलाके में कौन सब्जी और फल घर घर देकर आएगा, उसका नाम क्या है। सप्ताह के अंदर एक बार कम से कम स्क्रीनिंग होनी चाहिए, कोई एक ऐसी व्यवस्था बननी चाहिए। इस प्रोग्राम में फिलहाल इतना ही, नमस्कार।